Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आज यहाँ पर हम आपके लिए लेकर के आए हैं trick to find vertex of parabola by Lokesh sir. Okay, तो आप यहाँ पे क्या देखेंगे, एक्सक्यूज मी, यहाँ पर आप ट्रिक देखेंगे किसके लिए, parabola का वर्टेक्स निकालने के लिए, ठीक है ना। तो देखेंगे, जानेंगे किस तरीके से आपके पास कोई parabola है उसका वर्टेक्स निकाला जाता है। देखिए स्टैंडर्ड जो parabola होते हैं, जैसे कि y square equal to four a x होता है, ओके, या प्लस में कह लो या माइनस में कह लो, और x square equal to plus minus four a y. तो इस तरीके के सभी पैराबोलास के वर्टेक्स आपको पता होते हैं कि इसके parabola के वर्टेक्स जो होते हैं या तो जीरो जीरो हुआ करते हैं ना, जीरो जीरो हुआ करते हैं। बट आपके पास कोई स्टैंडर्ड parabola आ जाता है तो फिर मतलब स्टैंडर्ड तो नहीं कहोगे, स्टैंडर्ड तो ये कहेंगे अगर आपके पास टू डिग्री क्वेश्चन में कोई parabola आ जाता है, जैसे कि आपके पास कोई parabola आ गया three x square plus five x plus six y, okay, plus two equal to zero, ये भी एक parabola जैसे आपके सामने बन रहा है और आपको बोला गया इसका वर्टेक्स निकालना है। तो उसका वर्टेक्स निकालने के लिए आपको दोनों को क्या करना पड़ेगा, क्वाड्रेटिक में एक, एक टर्म को आपको क्वाड्रेटिक और एक इक्वल के साइड आपको लीनियर टर्म बनानी पड़ेगी, जो कि बहुत ज़्यादा मेहनत लगेगी। उससे बहुत ही कम समय में आपको मैं ट्रिक बता रहा हूँ, जैसे कि आप उसका इस्तेमाल करके बहुत जल्दी आप उसका वर्टेक्स निकालेंगे। जैसे for example vertex of the parabola x square plus two y equal to eight x minus seven, ये आपके सामने इक्वेशन दिया गया। सबसे पहले इसको एक तरफ कर लो, इक्वल टू में जीरो ले आओ। अब ये देखो कि इसमें पावर टू किसकी है, तो ये इसकी पावर टू है, तो आप जिसकी पावर टू है उसके दूसरे वाले, उसके रिस्पेक्ट में आप इसको डिफरेंशिएट कर दो, सॉरी है ना। तो जिसकी पावर ज़्यादा है, जैसे यहाँ पावर टू की ज़्यादा है तो उसके रिस्पेक्ट में आप इसको डिफरेंशिएट कर दो। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे x square plus two y minus eight x plus one equal to zero है, आप इसको एक्स के रिस्पेक्ट में, क्यों, क्योंकि एक्स की पावर टू है, तो जिसकी पावर ज़्यादा है उसके रिस्पेक्ट में आप इसको क्या कर दो, डिफरेंशिएट कर दो, तो है ना। और कैसा डिफरेंशिएशन, पार्शियल। पार्शियल मतलब एक्स आपका वेरिएबल रहेगा और वाई आप क्या मान लोगे, जीरो। तो इसका डिफरेंशिएशन किया तो कितना आ गया, टू एक्स, ये तो जीरो हो गया, इसका कितना आ गया, minus eight equal to zero. तो ऑप्शन आ गया, तो, तो आगे आ गया two, two x equal to eight, solve करने पर एक्स इक्वल टू फोर आ गया। तो आपका जो वर्टेक्स होगा वो कितना होगा, x equal to four. But यदि ऑप्शन में एक्स इक्वल टू फोर अकेले ऑप्शन से काम नहीं चला तो चलो वाई निकाल लो। अब वाई निकालने के लिए आपको क्या करना है, आपको जो एक्स की वैल्यू लाए हो आप इसी इक्वेशन में पुट कर दो। तो x equal to four जो है आप इसी इक्वेशन में पुट कर दीजिए, तो फोर का स्क्वायर कितना आ जाएगा, सिक्सटीन प्लस टू वाई है ना, plus two y is equal to eight four जा थर्टी टू और माइनस का सेवन, सॉल्व करने पर वाई कितना आ गया, नाइन बाई टू। सो इस तरीके से जो वर्टेक्स बनेगा वो कितना बनेगा, four comma nine by two. This is your complete answer. Okay, तो इस तरीके से आप जो है इसका वर्टेक्स भी निकाल सकते हैं। So this is done.
ओके, तो इस तरीके से आप वर्टेक्स निकालेंगे। तो एक बार फिर से ट्रिक को मैं रिकॉल कर देता हूँ। ट्रिक क्या है, देखिए अगर आपके पास कोई भी parabola की इक्वेशन दी गई है, आपके पास कोई भी parabola की इक्वेशन दी गई है, वो या तो एक्स स्क्वायर में है या तो वाई स्क्वायर में है। अगर एक्स स्क्वायर में है तो आप क्या करेंगे, उस फंक्शन को एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएट करेंगे और इक्वल टू जीरो दिखाएंगे, तो आपके पास क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा। आपके पास समथिंग एक्स आ जाएगा, उसकी वैल्यू आप इक्वेशन में पुट कर देंगे तो क्या निकल आएगा, वाई निकल आएगा। तो आपके पास इस तरीके से वर्टेक्स मिल जाएगा। दूसरा, अगर parabola में वाई की पावर टू है तो आप इसको पार्शियली डिफरेंशिएट करेंगे with respect to y, zero से कंपेयर करेंगे वाई निकलेगा और वाई को वापस इक्वेशन में पुट कर दोगे तो कितना आ जाएगा, एक्स। तो ये तरीका होता है, आपकी ट्रिक होती है ये क्या निकालने की, इसके वर्टेक्स यानी कि शीर्ष, हिंदी में इन्हें शीर्ष बोलते हैं। So this is the trick to find the vertex of a parabola. So this is done guys, thank you.